Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 16 मार्च का करंट अफेयर देखेंगे। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर देखेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। अब चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाले अफगानिस्तान के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? इनका नाम है हशमतुल्लाह शाहिदी। 9 से 11 मार्च 2021 के बीच किसकी अध्यक्षता में आर्थिक और व्यापार के मुद्दों पर ब्रिक्स संपर्क समूह की पहली बैठक आयोजित की गई? भारत की अध्यक्षता में। 2021 के लिए ब्रिक्स का अध्यक्ष कौन है? भारत है। किस राज्य की सरकार ने सहेली समन्वय केंद्र, केंद्र योजना लॉन्च किया है? दिल्ली ने। भारत की प्रमुख आईटी कंपनी विप्रो के यूरोपीय व्यापार क्षेत्र के लिए मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? Pierre Bruno. American Tower Corporation के एशिया प्रशांत के अध्यक्ष कौन बने हैं? संजय गोयल। हाल ही में श्रीकांत मोघे का इक्यानवे साल की उम्र में निधन हो गया। वे किस क्षेत्रीय सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता और थिएटर कलाकार थे? मराठी सिनेमा के। वित्त वर्ष 2020-21 में मनरेगा के तहत रोजगार देने के मामले में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? छत्तीसगढ़ को। वहीं दूसरे स्थान पर पश्चिम बंगाल है। उस कंपनी का नाम बताइए जो भारतीय एक्सचेंजों में सार्वजनिक रूप से सूचीबद्ध होने वाली पहली भारतीय गेमिंग कंपनी बन गई है। नज़ारा टेक्नोलॉजी लिमिटेड। 12 मार्च 2021 को इसरो ने हवाओं में व्यवहारिक बदलाव और प्लाज्मा गतिशीलता पर अध्ययन के लिए किस नाम से एक साउंडिंग रॉकेट को लॉन्च किया? इस साउंडिंग रॉकेट का नाम है आर एच फाइव सिक्सटी। पाकिस्तान के किस क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर पूर्व दिग्गज गेंदबाज शोएब अख्तर के नाम पर रखा गया है? इस स्टेडियम का नाम है के आर एल स्टेडियम। इसे ही रावलपिंडी स्टेडियम भी कहा जाता है। ठीक है, खान रिसर्च लेबोरेटरीज स्टेडियम इसका नाम बदलकर रखा गया है शोएब अख्तर के नाम पर। शोएब अख्तर को ही रावलपिंडी एक्सप्रेस कहा जाता है। तो आप चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, विश्व के सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक सांगे ज्वालामुखी में हाल ही में भीषण विस्फोट देखा गया, ये किस देश में स्थित है? तो सांगे ज्वालामुखी एक सक्रिय ज्वालामुखी है। इस तरह के प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। ये इक्वाडोर में है। इक्वाडोर साउथ अमेरिकन कंट्री है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। तो 11 मार्च 2021 को इसमें विस्फोट हुआ और ये इतना भीषण विस्फोट था कि आकाश में लगभग साढ़े आठ किलोमीटर की ऊंचाई तक राख के बादल छा गए थे और इसे फसल और मवेशियों का काफ़ी नुकसान हुआ है। तो सांगे ज्वालामुखी किस देश में है? इक्वाडोर में है। और ये ज्वालामुखी एंडीज पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है। एंडीज पर्वत श्रृंखला किस देश में है? साउथ अमेरिका में है। यह दुनिया का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला है। इसकी लंबाई लगभग 7000 किलोमीटर है।
और ये जो ज्वालामुखी है सांगे ज्वालामुखी 5230 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इसमें पिछला विस्फोट 1934 में हुआ था, उसके बाद से सीधा 2021 में इसमें विस्फोट हुआ है। ठीक है, तो याद रखिए सांगे ज्वालामुखी कहाँ पर है? इक्वाडोर में है। इक्वाडोर की बात करें तो इसके राजधानी है क्वीटो। यहाँ के राष्ट्रपति हैं लेनिन मोरेनो, संसद का नाम है नेशनल असेंबली और मुद्रा चलती है अमेरिकन डॉलर। अगला क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व विश्व मुक्केबाज चैंपियन मार्विन हैगलर का 13 मार्च 2021 को निधन हो गया? तो प्रसिद्ध मुक्केबाज थे मार्विन हैगलर, इनका निधन हो गया है छियासठ साल की उम्र में। ये अमेरिका के थे। ऑप्शन डी राइट आंसर है। इनके उपलब्धियों के बारे में जान लेते हैं। मार्विन हैगलर, इन्हें मार्वलस के रूप में जाना जाता था, इन्हें उपाधि दी गई थी मार्वलस की। ठीक है, मार्विन हैगलर इनका नाम है। इन्होंने 1980 में वर्ल्ड बॉक्सिंग काउंसिल और world boxing association middle weight का खिताब जीता था और इन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में इंटरनेशनल बॉक्सिंग फेडरेशन के उद्घाटन चैंपियनशिप का खिताब जीता। इंटरनेशनल बॉक्सिंग फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में ही की गई थी और इस फेडरेशन द्वारा जो पहली बार चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था उसका खिताब मार्विन हैगलर ने ही जीता। अमेरिका की बात करें तो कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। वाशिंगटन डीसी में ही वर्ल्ड बैंक, नासा और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का मुख्यालय है। और बता दें कि अमेरिका और कनाडा के बीच में जो सीमा रेखा है दोनों देशों को उनचासवीं समानांतर रेखा अलग करती है। राष्ट्रपति जो बाइडन हैं, छियालीसवें राष्ट्रपति हैं। कमला हैरिस अमेरिका की उनचासवीं उपराष्ट्रपति हैं। ये अमेरिका की पहली अश्वेत महिला उपराष्ट्रपति हैं। वहाँ की संसद का नाम है कांग्रेस और मुद्रा का नाम है यूएस डॉलर। चलिए अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली तलवारबाज कौन बनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। ओलंपिक के लिए पहली बार कोई भारतीय जो है तलवारबाजी में क्वालिफाई किया है, तो इनका नाम है सी ए भवानी देवी। ये एक महिला है। अभी तक भारत का कोई भी ना पुरुष और ना ही कोई महिला ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया था तलवारबाजी में, और इस तरह से ये भारत की पहली पर्सन बन गई हैं भवानी देवी, जिन्होंने क्वालिफाई किया है ओलंपिक के लिए तलवारबाजी में। ठीक है, टोक्यो ओलंपिक खेल का आयोजन इसी साल किया जाएगा, तेईस जुलाई को स्टार्ट होगा, आठ अगस्त तक इसका आयोजन किया जाएगा। और टोक्यो ओलंपिक का मोट्टो क्या है उसे भी याद रखना है, यूनाइटेड बाय इमोशन इस बार का मोट्टो है। सी ए भवानी देवी किस राज्य से बिलोंग करती हैं? ये तमिलनाडु की हैं और तलवारबाजी में आठ बार की राष्ट्रीय चैंपियन हैं। इन्होंने 2010 में चीन में जो एशियन गेम्स का आयोजन किया गया था उसमें इन्होंने कांस्य पदक यानी ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इनके कोच का नाम क्या है? निकोला जानोटी है, ये इटली के हैं।
घरेलू cricket tournament Vijay Hazare trophy 2020-21 का खिताब किसने जीता है? तो 50 ओवर का ये घरेलू क्रिकेट टूर्नामेंट है विजय हजारे ट्रॉफी। तो 2020-21 के संस्करण का खिताब जीत लिया है मुंबई ने। ऑप्शन बी राइट आंसर है। और मुंबई ने फाइनल में किसको हराया? उत्तर प्रदेश को हराया। और इस तरह से मुंबई ने चौथी बार विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया है। तो श्रेयस अय्यर की कप्तानी में मुंबई ने यह खिताब अपने नाम किया है। इस बार का विजय हजारे ट्रॉफी का आयोजन 20 फरवरी से 14 मार्च के बीच में आयोजित किया गया था और ये 19वां संस्करण था। इस टूर्नामेंट में कुल अड़तीस टीमों ने हिस्सा लिया और इस टूर्नामेंट में सबसे अधिक रन बनाए पृथ्वी शॉ, ये मुंबई के लिए खेलते हैं, 827 रन बनाए। वहीं सबसे अधिक विकेट हासिल किए शिवम शर्मा, उत्तर प्रदेश के लिए खेलते हैं, इन्होंने इस टूर्नामेंट में 21 विकेट हासिल किए। तो 2020-21 का खिताब मुंबई ने जीता है। पिछली बार का खिताब यानी 2019-20 का खिताब किसने जीता था? कर्नाटक ने। नेक्स्ट, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे अधिक 3000 रन का आंकड़ा छूने वाले प्रथम खिलाड़ी कौन बने हैं? तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में 3000 रन बनाने वाले विश्व के प्रथम बल्लेबाज बन गए हैं Virat Kohli. Option C right answer है। हाल ही में इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ अपना तीन हजारवां रन पूरा किया है। बता दें कि विराट कोहली आईपीएल में भी सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं और टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भी सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। किस संस्थान ने हिंद महासागर में जीनोम मैपिंग की अपनी तरह की पहली परियोजना शुरू करने की घोषणा की है? इस संस्थान का नाम है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी। इस संस्थान ने हाल ही में हिंद महासागर में जीनोम मैपिंग की अपनी तरह की पहली योजना शुरू करने की घोषणा की है। अब ये जीनोम मैपिंग क्या है महासागर में, उसे विस्तार से जान लीजिए। इस परियोजना का उद्देश्य समुद्री सूक्ष्म जीवों में मौजूद पोषक तत्वों का पता लगाना है, जिससे जलवायु परिवर्तन, पोषक तनाव और बढ़ते प्रदूषण के चलते महासागर की प्रतिक्रिया को समझा जा सके। इसके लिए वैज्ञानिक लगभग पाँच किलोमीटर की औसत गहराई पर समुद्र के कई हिस्सों से समुद्र में पाए जाने वाले बैक्टीरिया और रोगाणुओं के डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड यानी डीएनए और आरएनए यानी राइबोन्यूक्लिक एसिड मैपिंग के नमूनों को इकट्ठा करेंगे। ठीक है, आप समझ गए होंगे क्या है ये। और राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान की बात करें तो ये भारत सरकार का वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की एक प्रयोगशाला है। इसका मुख्य काम जो है हिंद महासागर के विशिष्ट समुद्री वैज्ञानिक पहलुओं का विस्तृत अध्ययन करना है। 1966 में स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय गोवा में है।
15 मार्च को मनाए जाने वाले विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 2021 का विषय क्या है? तो हर साल 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। 2021 का थीम है tackling plastic pollution. Option B right answer है। तो उपभोक्ताओं के अधिकारों और उनकी आवश्यकताओं के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से हर साल 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। पहली बार ये दिवस मनाया गया था उन्नीस सौ तिरासी में और 2021 का थीम है टैकलिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन। 2020 में इस दिवस का थीम क्या था उसे भी याद रखिएगा, द सस्टेनेबल कंज्यूमर, ये 2020 का थीम था। नेक्स्ट, 14 मार्च को लॉस एंजलिस में आयोजित तिरसठवें ग्रैमी अवार्ड्स में टेलर स्विफ्ट के किस एल्बम को बेस्ट एल्बम या फिर एल्बम ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला? इस एल्बम का नाम है folklore. Option C right answer है। फोकलोर किसका एल्बम है? टेलर स्विफ्ट का है। और इस तरह से टेलर स्विफ्ट पहली ऐसी महिला बन गई हैं जिन्हें तीन बार एल्बम ऑफ द ईयर का पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो ग्रैमी अवार्ड्स का आयोजन हाल ही में अमेरिका के लॉस एंजलिस में किया गया। ये तिरसठवां संस्करण था। ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है। ठीक है, इसकी शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ उनसठ में। अच्छा, इस बार के पुरस्कार समारोह में बहुत सारे पुरस्कार प्रदान किए गए हैं, उसमें जो मुख्य हैं उसे याद रखिएगा। Best record of the year का पुरस्कार दिया गया एवरीथिंग आई वांटेड को, बिली एलिश का ये रिकॉर्ड है। बेस्ट न्यू आर्टिस्ट का पुरस्कार दिया गया मेगन थी ऑस्ट्रेलियन को। बेस्ट कॉमेडी एल्बम का पुरस्कार दिया गया ब्लैक मितजवाह को, ये टिफनी हैडिस का एल्बम है। वहीं बेस्ट म्यूजिक वीडियो का पुरस्कार दिया गया ब्राउन स्किन गर्ल को, बियॉन्से और इनकी पुत्री हैं ब्लू आईवी कार्टर, तो इनका ये म्यूजिक वीडियो है, इसे ही बेस्ट म्यूजिक वीडियो का पुरस्कार दिया गया। और इस तरह से बियॉन्से 28 बार ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली महिला बन गई हैं और इस बार के अवार्ड में इन्हें इन्होंने चार पुरस्कार जीते बियॉन्से ने। ठीक है, और इनकी पुत्री हैं ब्लू आईवी कार्टर और ये सबसे कम उम्र की विजेताओं में से एक बन गई हैं। बेस्ट रॉक एल्बम का पुरस्कार दिया गया द न्यू एबनॉर्मल को, द स्ट्रोक्स का ये एल्बम है। बेस्ट रैप एल्बम का पुरस्कार दिया गया नैस के किंग्स डिजीज को। सॉन्ग्स ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया आई कांट ब्रीद को। H E R Dunsert Emily second और टियारा थॉमस ने इसे गाया है। प्रोड्यूसर ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया नॉन क्लासिकल श्रेणी में एंड्रयू वाट को।
चलिए अगला क्वेश्चन है, किस शास्त्रीय नृत्य के प्रसिद्ध गुरु चेमांचेरी कुन्हीरमण नायर का 15 मार्च 2021 को 105 साल की उम्र में निधन हो गया? तो चेमांचेरी कुन्हीरमण नायर 105 साल के थे, बहुत अधिक उम्र के थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये प्रसिद्ध कथकली शास्त्रीय नृत्य के गुरु थे। ऑप्शन डी राइट आंसर है। और ये कहाँ के थे? चमांचेरी कुन्हीरमण नायर केरल के थे, ठीक है। और कथकली नृत्य में उनके अतुलनीय योगदान के लिए 2017 में भारत सरकार ने इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया था। पद्मश्री पुरस्कार भारत का चौथा सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार होता है। वहीं कथकली जो है ये केरल का शास्त्रीय नृत्य है। इन्हें और भी पुरस्कार मिले थे, केरल संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार और केरल कला मंडलम पुरस्कार। 14 मार्च 2021 को भारत का कौन सा जहाज 1000 मीट्रिक टन चावल के साथ कोमोरोस के अंजुवान बंदरगाह पर पहुंचा? इस जहाज का नाम है आईएनएस जलाश्वा। इसने हाल ही में 1000 मीट्रिक टन चावल को लेकर कोमोरोस पहुंचा, कोमोरोस के अंजुवान बंदरगाह पर। ऑप्शन बी राइट आंसर है। तो हाल ही में भारत ने बहुत सारे देशों को सहायता स्वरूप चावल प्रदान किए हैं, जैसे कि फरवरी में पिछले महीने सीरिया को भारत ने 2000 मीट्रिक टन चावल उपहार स्वरूप प्रदान किए थे और इसी माह में मेडागास्कर को भी 1000 मीट्रिक टन चावल उपलब्ध कराया गया है। इसके अलावा मेडागास्कर को हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन की 1 लाख गोलियां भी भेंट की गई हैं, उपहार स्वरूप दी गई हैं, ठीक है। और इसी सिलसिले में कोमोरोस को भी 1000 मीट्रिक टन चावल प्रदान किया गया है। कोमोरोस जो है ये हिंद महासागर में स्थित अफ्रीका का एक छोटा सा आइलैंड कंट्री है। इसकी राजधानी है मोरोनी। यहाँ के राष्ट्रपति हैं अजाली ओसोमानी। यहाँ की मुद्रा का नाम है फ्रैंक। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए, किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था? तो ये इतिहास का प्रश्न था, बहुत सारे लोगों ने आंसर गलत दिया था। इसका राइट आंसर था ऑप्शन बी माधवराव नारायण। इन्हीं के शासनकाल में पहला आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था। और दूसरा क्वेश्चन था, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन सी ताराबाई के हाथों में था। इसका भी आंसर कुछ लोगों ने गलत दिया था। अब चलिए आज का पहला क्विज है, पश्चिम बंगाल में विधानसभा सीट की संख्या कितनी है? पश्चिम बंगाल में चुनाव होना है, इसलिए वहां पर विधानसभा सीट की संख्या कितनी है याद रखिए। दूसरा क्वेश्चन है, संजीव बनर्जी किस हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं? तो दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।